हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपके अपने channel magnet brains Hindi medium में, जहां पर मिलता है आपको complete school education free of cost. तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, और इन दिनों हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे चैप्टर नंबर 7 जो कि gurutvaakarshan. यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं kepler Ke Niyam ki vyutpatti, मतलब keplers law को हम करने वाले हैं डराइव। जैसा कि हमें पता है कि ग्रहों के घूर्णी गति के लिए, ग्रहों के परिभ्रमण काल के लिए हमारे लिए एक नियम दिया केपलर ने, और ये काफी इंपॉर्टेंट रूल था जिसके अकॉर्डिंगली हम आज की भी डेट में जब सैटेलाइट्स को लॉन्च करते हैं तो इसका ध्यान रखते हैं। तो चलिए इस, अ, अ, लॉ को हम एक बार देखते हैं, समझते हैं और डेराइव करके ले आते हैं। तो फटाफट से इनिशिएट करते हैं इस सेशन को, क्योंकि ये सेशन इक्वली इंपॉर्टेंट है भाई हमारे बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए एंड हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, चाहे आप जेईई की तैयारी कर रहे हो या फिर आप NEET एस्पिरेंट हो या फिर आप सीयूईटी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, ये पूरा ही सेशन आप सभी के लिए होने वाला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो शुरू करते हैं इस सेशन को। सबसे फर्स्ट तो हम बात कर लेते हैं हमारे जो केपलर के तीनों नियम थे उसकी, फिर इसके बाद हम इनके नियम की चर्चा करेंगे। तो इसके पूर्व सेशन में जैसे कि हमने तीनों लॉ को डिस्कस किया है, बट स्टिल मैं अगेन एक पॉइंट लिखता हूं। मैं क्या लिखता हूं जरा देखिए, केपलर के मैं तीनों नियम की चर्चा कर लेता हूं। तो देखिए केपलर का जो हमारा प्रथम नियम था, सबसे प्रथम नियम केपलर का, इन्होंने सबसे प्रथम नियम यह दिया था कि अगर कोई भी प्लैनेट है ना, कोई भी प्लैनेट किसी सूर्य की परिक्रमा कर रही है तो हमेशा ही वो लॉन्ग इलिप्टिकल पाथ पे परिक्रमा करेगी। ये देखिए ऐसा, अगर मैं एक सूर्य की परिकल्पना करता हूं इस पे, तो सूर्य के परिकल्पना कल्पना करने से पहले इस एलिप्स के दोनों ही एक्सिस को मैं ड्रॉ करूं तो एक माइनर एक्सिस और एक मेजर एक्सिस कहलाता है। यह हमारा माइनर एक्सिस है, यह हमारा माइनर एक्सिस है, लघु अक्ष, और यह हमारा दीर्घ अक्ष है, मतलब मेजर एक्सिस है। और इसका एक फोकस पॉइंट होगा, इसका एक फोकाई होगा, जिस फोकाई पर हमको देखने को मिलता है क्या भैया सूर्य, ये है इसका नाभिक, यहां पर है सूर्य, और इसके चारों तरफ जो परिक्रमा कर रही है वो उसको हम कह देते हैं कि हमारी पृथ्वी है। चलिए हमारी पृथ्वी यहां पर है जो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करने वाली है। तो इस संदर्भ में सबसे पहला रूल जो इनका कहता है केपलर का, वो है रूल भैया दीर्घवृत्त का। इनका ऐसा कहना था कि ना से पृथ्वी, अगर मान लीजिए कोई दूसरा भी एक, आ, जो कि अपने सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा कर रहा है, तो वो भी हमेशा जब घूमेगा तो ऐसे ही घूमेगा भैया अपने लॉन्ग इलिप्टिकल पाथ पे। सूर्य के अलावे जितने, सूर्य, पृथ्वी के अलावे जितने भी ग्रह हैं, है ना, मतलब पृथ्वी तो कर ही रही है लॉन्ग इलिप्टिकल पाथ पे, और भी दूसरा ग्रह आएगा वो भी कैसा करेगा तो लॉन्ग इलिप्टिकल पाथ पे दीर्घवृत्ताकार कक्षक में ही घूमेगा, वृत्तीय कक्ष में नहीं घूमेगा, है ना। इसको अगर घूमना है तो ये कैसा घूम रहा है, दीर्घवृत्ताकार कक्ष में घूम रहा है, वृत्तीय कक्ष में नहीं घूमेगा। पहला केपलर का नियम था।
केपलर का जो द्वितीय नियम था, सेकेंड लॉ, ठीक है, वो उन्होंने दिया था कि समान समय अंतराल में, समान समय अंतराल में समान दूरी। मतलब अगर मैं ऐसा कहता हूं कि भैया हमारी ये जो अर्थ है वो एक टाइम पीरियड में यहां पर थी, कुछ समय के बाद में वो यहां आ गई, तो ये जो अर्थ की दो लोकेशंस मैं मार्क कर रहा हूं यहां पर ए पर से बी तक आने में, अर्थ ए से बी तक जब पहुंचेगी, जितना समय लिया ए से बी जाने में, यहां से यहां तक जाने में मैं कहता हूं कि डेल टी समय लिया। तो ऐसे ही मैं ये कहना चाहूंगा कि भैया यही सेम चीज, यही अर्थ जब यहां कहीं पर होगी, कहां पर, इसको पॉइंट सी कहता हूं, इसको डी, तो सी से डी जाते समय ये जो एरिया इसने कवर किया है वो ये जो एरिया यहां पर कवर हो रहा है इसके बराबर होगा। मतलब ये दोनों ही क्षेत्रफल कैसे बराबर होंगे, इसी को कहते हैं हम Kepler second law. And third law जो है वो ऑर्बिट के लिए है, है ना, इसको क्षेत्रीय चाल भी कहते हैं। इसको, इसको एक और तरीके से याद रख सकते हैं, समान क्षेत्रीय चाल होता है, समान क्षेत्रीय चाल। और थर्ड लॉ जो है, थर्ड लॉ जो है वो कहते हैं कि जो परिभ्रमण काल होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा रेडियस के क्यूब के। परिभ्रमण काल मतलब एक चक्कर ये पृथ्वी पूरी लगा जाए अपने ऑर्बिट में, उसका वर्ग हमेशा उसके त्रिज्या के, औसत त्रिज्या के, क्योंकि देखिए यहां पर इसका त्रिज्या, अगर इसकी बात करूं तो यहां पर इसकी त्रिज्या क्या है, ज्यादा है, और यहां पर आएंगे तो कैसा हो जाएगी, इसकी त्रिज्या कम हो जाएगी। तो इसीलिए हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं औसत त्रिज्या के, एवरेज रेडियस जो है उसके क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इसका टाइम पीरियड का स्क्वायर, जो ये इसके चारों तरफ घूमने वाली है। तो केपलर ने ये तीन नियम दिए थे जिसको हमने अपने पूर्व सेशन में चर्चा कर ली थी, बट स्टिल मैं दोबारा से आपको याद दिला दूं। तो भैया यहां पर हमें सेकेंड लॉ को करना है डराइव, सेकेंड लॉ को करेंगे डराइव, थर्ड लॉ को करेंगे डराइव, एंड उसके साथ ही साथ हम करेंगे डेरिवेशन किसका, तो हम इसी से निकालेंगे हमारे सार्वत्रिक gurutvaakarshan नियम, ठीक है। तो आइए चलिए हम आते हैं यहां पर। तो मैंने कहा सेकेंड लॉ क्या कहता है भाई, तो सेकेंड लॉ कहता है इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल एरिया कवर करता है, मतलब ये जो है ये समान समय अंतराल में समान दूरी इसके द्वारा तय किया जाता है, ठीक है। ये न्यूटन जो केपलर का सेकेंड लॉ था। तो मैं कहता हूं मान लीजिए सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षा में एम द्रव्यमान के किसी ग्रह का समय टी पर स्थिति ए तथा टी प्लस डेल टी पर स्थिति बी है। मतलब यहां कहीं पर होगा हमारा सन, हमें पता है कि ये होता है कहां पे, फोकस पे, फोकाई पे। तो यहां पर है हमारा सन, ये हमारा सन, ठीक है भैया, ये हो गया हमारा सन। और यहां पर है हमारी पृथ्वी, ये हमारी यहां पर पृथ्वी ए पर, फिर डेल्टी सेकेंड में पता लगा वो कहां पहुंच गई, बी पर। मतलब टाइम, ये तो पॉइंट क्लियर है ना। समय अंतराल की अगर मैं यहां पर बात करता हूं, क्या भैया समय अंतराल, समय अंतराल, तो समय अंतराल यहां पर टाइम पीरियड जब निकालना मुझे चाहिए तो मैं कैसे निकालूंगा, अंतिम समय अंतराल मतलब t plus del t minus of t, मतलब कितना डेल टी, यानी यहां से यहां तक चल करके जाने में इसने कितना समय अंतराल लिया, डेल टी समय अंतराल इसने लिया हुआ। तो कह रहे हैं बिंदु ए का स्थिति सदिश आर वेक्टर हो तो सदिश आर वेक्टर द्वारा डेल आर समय, डेल टी समय में तय किया गया क्षेत्रफल, डेल टी समय में तय किया गया जो क्षेत्रफल है वह एस ए बी के क्षेत्रफल के लगभग बराबर होगा। ये मैंने क्या किया, यहां पर आर्क था ना, तो इस आर्क को हटा के मैंने ऐसा पूरा ये ट्रायंगुलर फॉर्म ले लिया। इस आर्क को हटा करके कैसा ले लिया, ये पूरा ट्रायंगुलर फॉर्म ले लिया। ठीक है, अब, अब इसमें मैं क्या क्या चीजें कह सकता हूं, तो मैं देखिए क्या बोलता हूं, अगर मुझे इसको कैलकुलेट करना है कि कितना समय अंतराल, मतलब मैं कहता हूं कांस्टेंट रहने वाला है इसका एरिया पर टाइम, तो कैसे होगा, तो देखिए मैं कहता हूं इसी फॉर्म के अकॉर्डिंगली जो मुझे यहां पर बना हुआ है, कक्षक मैं बना लेता हूं। ठीक है, यहां कहीं पर हमारे पास में सूर्य की स्थिति है, सूर्य की स्थिति यहां पे है सूर्य, इससे जो इसकी स्थितियां थी, this is, this is point A, और डेल्टी टाइम में ये पहुंच चुका है कहां पर, बी पर। ठीक है, ए से बी पर पहुंचने के लिए जो टाइम लिया है इसकी हम बात कर रहे हैं कि भैया ये डेल टी टाइम लिया। थोड़ा सा लाइट कलर से ही मैं इसको रख रहा हूं ताकि ये बहुत भरा भरा सा ना दिखे और आपको क्लियरली चीजें समझ में आ जाए। चलो भैया, ये जो दिख रहा है, है ना, यही वाला एरिया कंसीडर किया हुआ है हमने, इसी की हम बात करने वाले हैं। और यहाँ पे सूर्य है तो इसको एस लिख लेता हूं मैं, ये रहा, ये जो पॉइंट है ये एस है, ये जो पॉइंट है ये क्या है, एस। ठीक है, अब हो गई बात। यहां पर मैं कहता हूं कि भाई इसने जो समय है ना, जो ए बी जो इसने दूरी तय करी है, तो मैं कहता हूं देखिए क्षेत्रफल के लिए पृथ्वी द्वारा पृथ्वी के त्रिज्या द्वारा तय क्षेत्रफल, ठीक है। तो क्षेत्रफल त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर होगा, डेल ए लिख लेता हूं, डेल ए कितना होगा भाई, तो होता है हाफ ऑफ आधार गुणे ऊंचाई। तो यहां पर वन अपॉइंट टू आधार कौन है भैया, ए बी, और ऊंचाई कौन है, तो भैया रेडियस आर वेक्टर। ये यहां से यहां तक जो है इसको मैं, ये यहां से यहां तक जो ये आपको दिख रहा है इसको मैं कहता हूं आर वेक्टर, ये रेडियस है, तो ये हो गया आर वेक्टर। ये किसकी वैल्यू निकली भैया, डेल ए की वैल्यू निकली। अब मैं कहता हूं कि अगर इसमें औसत चाल निकालूं तो औसत चाल क्या होगा, औसत चाल वी बराबर, तो आप कहेंगे भैया ये हो जाएगा A B upon del T. ये यहां से यहां तक ये औसत चाल निकालना, ये रहा, ये रहा, ये ए से बी तक में जो गया है यानी ये ए बी वेक्टर हो गया, और यहां से यहां तक चलने में जो समय लगाया था वो कितना लगाया था, डेल टी टाइम लगा था इसको चलने में। तो ए बी वी वेक्टर कितना हो गया, ए बी अपॉन में डेल टी। तो यहां से मुझे दिख रहा है कि ए बी वेक्टर कितना मिल जाएगा भाई, तो इसको वी वेक्टर लिख लेता हूं, वी वेक्टर डेल टी मिल जाएगा। अब चलिए एसी में आता हूं वापस और यहां पर मैं लिखता हूं, जरा देखिए, अतः डेल ए किसके बराबर होगा, one upon two times of A B का मतलब क्या है भैया, तो V vector del T into ये जो आर वेक्टर चल रहा था ये चल ही चल रहा है, ये आर वेक्टर ये देखिए ये एज इट इज यहां पर रखा हुआ है, इस ए बी की जगह पे ये पूरा टर्म रख लिया, ठीक है, इस ए बी की जगह पे यहां पर इस पूरे टर्म को हमने रख लिया। अब क्या करना है, तो अब मुझे सिंपली यहां पर वन अपॉइंट टू इसको del A upon del A upon del T लिख लेते हैं। Del A upon del T लिखने का मतलब क्या हो गया भाई, तो क्षेत्रफल प्रति सेकंड, क्षेत्रफल प्रति सेकंड, यही तो निकालना है कि समान समय अंतराल में समान क्षेत्रफल तय करता है। तो क्षेत्रफल प्रति समय अंतराल अगर मैं निकाल लूंगा और ये अगर कांस्टेंट हो गया तो बात हो गई, तो ये हो जाएगा भैया one upon two V, V vector R vector, क्योंकि डेल टी नीचे आ चुकी है। अब v की जगह पे मैं लिखता हूं, जरा देखिए, चूंकि, चूंकि रैखीय वेग जो होता है ये बराबर होता है त्रिज्या इंटू कोणीय वेग के, त्रिज्या इंटू कोणीय वेग के। मतलब ये क्या हो गया भाई, तो v is equals to v vector equals to r vector into omega vector मुझे देखने को मिल जाएगा। तो अगर मैं यहां पर ले आकर के रख दूं तो देखिए डेल ए अपॉन में del t is equals to one upon two v की जगह पे हम लिखने वाले हैं यहां पर, और बाहर आर वेक्टर तो चल ही रहा है। तो ये हो जाता है हमारा क्या, omega r vector omega vector, ठीक है, आर वेक्टर ओमेगा वेक्टर। तो ये फाइनली इसको अगर लिखता हूं तो one upon two times of, ये दोनों में आर वेक्टर और यहां पर भी आर वेक्टर दिख रहा है, ठीक है। तो मैं क्यों ना एक काम करूं, मैं इसमें लिख देता हूं कि भैया हमारे पास में एक मास का अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे P मिल सकता है। अच्छा एक काम करते हैं ना, रुकिए, इसमें एक छोटू सा और काम कर सकता हूं मैं। कौन सा काम, इसमें एक काम करता हूं मैं, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करता हूं। मैं इसी v की जगह पे मैं लिखता हूं, जरा देखिए, del A upon del t is equals to one upon two v vector r vector, v vector r vector into मैं कर देता हूं मास का मल्टीप्लाई मास का डिवाइड, तो मेरा आधा काम और हो जाएगा। ये यहां पर क्या बन गया भाई, तो ये हो गया m vector v vector r vector, और एक m को यहां नीचे रख लीजिए। ये कोई दिक्कत परेशानी आई होप नहीं होनी चाहिए। क्या किया है मैंने, मैंने यहां पे किया वन अपॉइंट टू, इस m को नीचे ले लिया, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो m v vector r vector मुझे देखने को मिल रहा है। चूंकि कोणीय संवेग जो होता है, कोणीय संवेग जो होता है, है ना, L, वो क्या होता है भैया, तो L जो होता है वो r vector times of P होता है। अब r vector times of अगर P vector लिखना है तो P vector का क्या मतलब होता है, m v, तो ये तो अल्टीमेटली हो गया ना m v vector r vector, m v vector r vector. तो ये m v vector r vector की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, L लिख सकता हूं क्या। तो क्या मिला मुझे, डेल ए अपॉन में del t is equals to L upon two M. क्या मिला, L upon two M. L मतलब कोणीय संवेग। अब एक बात समझेंगे कि अगर कोई बाह्य बल नहीं लगाया जाए तो कोणीय संवेग हमेशा संरक्षित रहता है। अगर किसी पिंड के ऊपर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए तो कोणीय संवेग हमेशा संरक्षित रहता है। ये जस्ट इसके प्रीवियस चैप्टर एन कणों के निकाय वाले चैप्टर में हमने डिस्कस किया। तो भैया मैं कहता हूं कि यदि, यदि बाह्य बल कार्यरत ना हो तब एल वेक्टर हमेशा ही कैसा रहेगा भैया? नियतांक। एल वेक्टर हमेशा कैसा रहेगा? कांस्टेंट। और यहां पर देखिए वन अपॉन टू एम, तो ये तो होता ही नियतांक है। क्यों भैया? क्योंकि ये जो पिंड यहां पर जो घूम रही है, ये पिंड का द्रव्यमान थोड़ी बदलने वाला है। इस पिंड का जितना द्रव्यमान है इसका द्रव्यमान तो उतना ही रहने वाला, तो द्रव्यमान चेंज होगा नहीं। और एल भी अगर चेंज ना हो तो मैं इसको कह सकता हूं अतः del A upon del T कैसा हो जाएगा? नियतांक। Del A upon del T का मतलब क्या हो गया? क्षेत्रीय चाल, क्षेत्रफल बटा में समय, मतलब क्या लिखूंगा? क्षेत्रीय चाल। क्षेत्रीय चाल कैसी हो गई? नियतांक। क्षेत्रीय चाल नियतांक होने का क्या तात्पर्य है? तो अगर किसी का क्षेत्रीय चाल नियतांक हो चुका है, क्षेत्रीय चाल नियतांक हो चुका है, मतलब क्या है भाई कि समान समय अंतराल में समान, अगर मैं टाइम की वैल्यू को फिक्स कर दूं तो एरिया समान ही तो कवर होगी। अगर टाइम फिक्स हो गया तो एरिया भी कैसा हो जाएगा? सेम हो जाएगा। मतलब मैं ऐसा कह सकता हूं कि डेल ए अपॉन में डेल टी जो लिखा है, है ना, ये A one, A one upon A two कर दूं तो ये अगर ये डेल टी और डेल टी दोनों बराबर हो गए तो ये ए वन और ए टू भी क्या हो जाएंगे? एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे। तो पिक्चर क्लियर होती है यहां से कि समान समय अंतराल में कैसा चलता है, समान चलता है। यही था हमारा केपलर सेकेंड लॉ। क्या कहते थे केपलर सेकेंड लॉ में भाई कि ये जो है जितना क्षेत्रफल ये यहां पर इसने तय किया है, इतने ही समय अंतराल में अगर आपने यहां पर देखा होता तो यहां पर भी समान क्षेत्रफल ही इसके द्वारा कवर अप किया जाता। ये वाला क्षेत्रफल और ये क्षेत्रफल बराबर होगा, क्योंकि अभी ये आ चुका कि ये जो क्षेत्रफल है मतलब डेल ए अपॉन जो डेल टी है, ये हमेशा कैसा रहने वाला, कांस्टेंट रहने वाला, नियतांक रहने वाला है, बदलने वाला नहीं है। ठीक, चलिए, तो केपलर्स के हमारे सेकेंड लॉ की व्युत्पत्ति तो हो गई। ठीक है, सेकेंड लॉ हो चुका। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट रख लीजिए, है ना, इसका चाहें तो आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। चलिए बढ़ता हूं मैं अपने फर्स्ट बेसिकली थर्ड पे। तो केपलर के देखिए ये ही स्टेटमेंट में है कि इस प्रकार किसी ग्रह का क्षेत्रीय चाल नियत होता है, वही केपलर का द्वितीय नियम है। सेकंड पे आते हैं। सेकंड में क्या कह रहे हैं भाई, तो सेकंड में हम कहते हैं कि केपलर के जो हमारा तृतीय नियम है अल्टीमेटली, ये देखिए फर्स्ट लॉ की कोई डेरिवेशन है ही नहीं, वहां तो कह रहे हैं कि लॉन्ग इलिप्टिकल पाथ पर चलता है, बात खत्म हो गई। सेकंड और थर्ड लॉ की ही डेरिवेशन है। तो थर्ड लॉ की डेरिवेशन क्या कहती है भैया, तो कहते हैं केपलर के तृतीय नियम के सत्यापन हेतु मान लीजिए कि ग्रह सूर्य के चारों ओर वृत्तीय कक्ष में परिक्रमा करता है, या इलिप्टिकल नहीं लेकर के मानते हैं कि वह वृत्तीय कक्ष में है। ठीक है, इसके बाद एम द्रव्यमान का एक ग्रह सूर्य के चारों ओर आर त्रिज्या के वृत्तीय कक्ष में परिक्रमा करता है। यदि सूर्य का द्रव्यमान कैपिटल एम से डिनोट करते हैं तो सूर्य द्वारा ग्रह पर आरोपित गुरुत्वीय बल F is equal to G M M upon R square होता है। यह गुरुत्वीय बल क्लास नाइन्थ में भी पढ़ी है, इसमें भी हमको अभी डेराइव करनी है।
इस चैप्टर के अंदर भी हमें इसको डेराइव करके ले आना है। तो अभी के लिए तो समझ लीजिए एफ होता है वो G M M upon R square होता है, जहां पर एफ जो है वो गुरुत्वीय बल है। मैं इधर मैं शुरुआत कर लेता हूं। क्या है भाई, हमें पता है कि भाई अगर सूर्य, यहां पे क्या करें, एम द्रव्यमान का ग्रह सूर्य के चारों ओर आर त्रिज्या के वृत्तीय कक्षा में अगर चक्कर लगा रहा है तो, तो भैया यहां पर ले लीजिए, ये रहा हमारा एक वृत्तीय कक्षा। यहां पर अब जो है पृथ्वी जो है, यहां कहीं पे पृथ्वी जो है ये सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा लगा रही है। तो यहां पे ये मैं इसको कह देता हूं कि ये इसकी क्या है भैया, रेडियस, ये इसकी क्या हो जाएगी, रेडियस हो गई, मतलब ये आर हो गया। यहां पे जो है ये है भैया हमारा सूर्य, तो मतलब इसको लिख लेता हूं, ये हो गया हमारा सन, ये हो गई हमारी अर्थ। मतलब इसका मास जो है कैपिटल एम और इसका मास जो लिख रहे हैं हम किससे लिख रहे हैं, स्मॉल एम। तो हम कहते हैं कि भैया अगर ये वृत्ताकार कक्ष पे चल रहा है तो इसका वेग जो होगा इस डायरेक्शन में होगा और एक फोर्स इसको सेंटर की तरफ खींच रहा होगा। तो मैं कहता हूं gurutvaakarshan बल से कितना भाई, तो F is equals to G M M upon R square, जहां पर F जो है वो है gurutvaakarshan बल। क्या है, gurutvaakarshan बल। ये फॉर्मूला कैसे आया अभी इसको भी डराइव करेंगे। G जो है ये है भैया सार्वत्रिक gurutvaakarshan नियतांक, सार्वत्रिक gurutvaakarshan नियतांक, ठीक है, क्या है, सार्वत्रिक gurutvaakarshan नियतांक, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए भैया, तो ये स्मॉल एम कौन है, ये स्मॉल एम कौन है, तो स्मॉल एम जो है ये है पृथ्वी का द्रव्यमान। कैपिटल एम यहां पर कौन है, तो ये है सूर्य का द्रव्यमान। और यहां पर आर की अगर हम बात करें तो ये कौन है भैया, त्रिज्या, वैसे औसत त्रिज्या भी कह सकते हैं। तो इस संदर्भ में हम कह रहे हैं कि अगर यदि पृथ्वी सूर्य के परितः वृत्तीय कक्षा में परिभ्रमण कर रहा है तब, अगर इसके वृत्तीय कक्षा में परिभ्रमण कर रहा है तब क्या होगा भाई, तो मैं कहता हूं कि इस पे लगने वाला जो अभिकेंद्रीय बल होगा, क्योंकि भैया अगर कोई भी वृत्ताकार पथ पे गति करता है तो इस पे अभिकेंद्रीय बल भी लगेगा, मतलब एफसी सेंट्रिपिटल फोर्स भी लगेगा, है ना। अभिकेंद्रीय बल इसके गुरुत्वीय बल के बराबर होता है, किसके भैया, इसके गुरुत्वीय बल के बराबर होगा। तो सेंट्रिपिटल फोर्स क्या होती है भैया, तो ये होती है एमवीआर।
क्या होगी? ये होगी एम वी आर, ठीक है, क्या M V square upon R भाई, M V square upon R, ठीक है, क्या होगी? M V square upon R. और ये जो होगा गुरुत्वीय बल वो होता है कितना भाई? तो ये होता है capital G capital M small M upon R square. अब जो चीजें इसमें कैंसिल आउट हो रही है उनको कैंसिल करते हैं, क्योंकि हमें यहां पर निकालनी है keplers third law में, keplers third law में कि keplers third law क्या कहते हैं भाई? तो ये कहते हैं कि अगर आपने एक सैटेलाइट है या फिर एक ग्रह है जो कि चक्कर लगा रहा है, तो यहां से यहां तक रेडियस आर है और एक बार परिभ्रमण काल इसका जो है, ये भैया परिभ्रमण काल जो है इसका, परिभ्रमण काल का स्क्वायर हमेशा इसके औसत त्रिज्या के, परिभ्रमण काल का स्क्वायर इसके औसत त्रिज्या जो होगी इसके क्यूब के प्रोपोर्शनल होती है। मतलब ये कहते हैं T square is directly proportional to R cube. यही प्रूव करने चल रहे हैं ना। तो देखिए मैं यहां से कहता हूं कि भैया T square is equals to this much, तो मैं यहां पर एक एम से तो एक एम कैंसिल हो रहा है, एक आर से एक आर कैंसिल हो रहा है, तो जो कैंसिल हो रहा है उसको तो कैंसिल करिए, उड़ाइए, ये, ये एक खत्म, ये एम से ये वाला एम खत्म, बचा क्या? तो ये बचा v square is equals to G M upon R, ठीक है, v square is equals to G M upon R. अब यहां पर मैं चाहूं तो इस v को पुटअप कर लेता हूं, इस v को ओपन कर लेता हूं, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो क्या है भाई, तो देखिए यहां पर v square के लिए, तो देखिए रैखीय वेग बराबर त्रिज्या गुणे, त्रिज्या गुणे कोणीय वेग, मतलब यहां पर v is equals to कितना होता है भाई, तो r omega, है ना, और ओमेगा कितना होता है, तो r को तो ऐसे ही छोड़िए, ओमेगा कितना होता है भाई, तो ओमेगा वेग है, कोणीय वेग की अगर आप बात करते हैं, सिर्फ और सिर्फ इस कोणीय वेग की बात करते हैं, तो ये होता है भैया कोणीय विस्थापन बटा में समय। अब कोणीय विस्थापन का मतलब क्या कहूं, तो भैया यहां पर कोणीय विस्थापन कितना होगा, तो मैं कह देता हूं कि भैया यहां पर कोणीय विस्थापन हो गया टू पाई, पूरा कितना 360 डिग्री चलेगा ना, तो कोणीय विस्थापन कितना 360 अपॉन में टाइम पीरियड टी, ठीक है। तो v इक्वल्स टू क्या मिल गया, तो देखिए v इक्वल्स टू मिल गया r two pi upon t, तो यहां रख दीजिए r टू पाई अपॉन में t का square is equals to G M upon में r। फर्दर इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो ये कितना भैया आर स्क्वायर into four pi square upon T square is equals to G M upon में आर. अब आगे बढ़ाता हूं मैं, यहीं कहीं स्टोरी हो चुका है भाई, अब हमारा ऑलमोस्ट प्रूफ। दोनों तरफ रेसिप्रोकल ले लीजिए, ठीक है, ठीक। तो क्या बनेगा, या तिर्यक गुणा कर लीजिए, लीजिए। तो मैं कहता हूं G M T square, G M, ये ये ऊपर का ब्लॉक कर देता हूं, G M T square, G M T square, ये कैसा हो जाएगा भाई, तो R cube four pi square कैसा हो जाएगा। अब यहां से टी स्क्वायर को यहीं रखिए, इसको नीचे भेजिए, तो ये मिला फोर पाई स्क्वायर अपॉन में जी एम आर क्यूब, ये मिल गई है मुझे रिलेशन। अब यहीं के यहीं बात हो जाएगी खत्म। क्या कहता हूं मैं, कहता हूं कि भैया ये फोर कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट, एम कांस्टेंट, तो मैं सीधे सीधे लिख लेता हूं कि four pi square upon G M, ये सब कौन है भैया, नियतांक, ये सब कौन है, कांस्टेंट। इनमें से कुछ भी बदलेगा क्या, फोर पाई तो वैसे ही दिख रहा है, न्यूमेरिक वैल्यू है, जी सार्वत्रिक gurutvaakarshan नियतांक होता है ये देखिए, और एम मास जो है सूर्य का द्रव्यमान है, ये बदलने वाला है नहीं। तो सीधा सिंपली यहां पर मुझे समझ में आ गया कि भैया हमारा काम हो चुका है क्या। तो ये टी स्क्वायर क्या दिख रहा है यहां पर, टी स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आपको दिख रहा होगा आर क्यूब के, टी स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, आर क्यूब के। तो ये कौन सा था भाई, तो ये था हमारा third law, Kepler's third law की डेरिवेशन करनी थी। Kepler's third law की डेरिवेशन इजीली बन चुकी है कि T square is directly proportional to R cube. मतलब परिभ्रमण काल का जो वर्ग होता है त्रिज्या के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। परिभ्रमण काल का जो वर्ग होता है त्रिज्या के वर्ग के क्यूब के बेसिकली कैसा होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये हो गया भैया हमारा Kepler's third law भी, ठीक है। I hope इसमें यहां तक में कोई समस्या, किसी भी तरीके की कोई तकलीफ, कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। तो यहां तक कि अगर पिक्चर क्लियर है चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक। चलिए आता हूं मैं अपने मूल जगह पर। तो मुझे यही प्रूफ करनी थी कि भैया T square directly proportional R cube के होता है और वो मैं कर चुका। तो देखिए इसमें क्या क्या कहते हैं, तो भैया इसको इन वर्डिंग से अगर लिखते हैं तो आप लिखते हैं किसी ग्रह के परिभ्रमण काल का वर्ग उस ग्रह की सूर्य से दूरी के घन के अनुक्रमानुपाती होता है, है ना। यही तो लिख रहे थे, T square is directly proportional to R cube. यही केपलर का तृतीय नियम है, थर्ड लॉ है, Kepler's third law, ठीक है, कोई बात। अब चलते हैं थोड़ा सा और आगे की तरफ, और अब हम कहते हैं क्या भाई, तो केपलर के नियमों से न्यूटन के gurutvaakarshan नियम की व्युत्पत्ति, है ना। Kepler के नियम यूज करते हैं और न्यूटन का जो नियम है उसकी व्युत्पत्ति करते हैं। ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है, उसकी व्युत्पत्ति करने चलना है। तो इसके लिए क्या करना है भाई, तो आपको सिंपली समझना है कि मान लीजिए कि एक एम द्रव्यमान का एक ग्रह है जो सूर्य के चारों ओर आर त्रिज्या की वृत्तीय कक्षा में परिक्रमा कर रहा है।
केपलर के द्वितीय नियम के अनुसार क्षेत्रीय चाल हमेशा नियत रहती है, अतः वृत्तीय कक्ष के लिए ग्रह की जो रैखिक चाल होगी वो भी क्या होगी, नियत होगी। रैखिक चाल भी क्या होगी भैया, तो वो भी नियत होगी। तो चलिए एक काम करते हैं, हम इसको डिराइव करते हैं। तो हम लेकर के आते हैं इसको, जरा देखिए। मैं क्या कहता हूं कि भैया आपको थर्ड लॉस के मदद से, है ना, आपको क्या करना है, बेसिकली केपलर के नियमों को यूज करके ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को पता करना है। तो मैं कहता हूं कि केपलर के नियम का प्रयोग करना है मुझे, तो इसको तो हटा दिया जाए। हम्म, चलिए क्या करना है भैया, तो केपलर के नियम की सहायता से, kepler Ke niyam ki सहायता से न्यूटन का सार्वत्रिक, मतलब सिर्फ और सिर्फ यहीं पर नहीं, पृथ्वी पर ही नहीं, पूरे यूनिवर्स में हर जगह सार्वत्रिक नियम का प्रतिपादन। चलिए तो भैया मैं यहां पर क्या कहता हूं, मैं कहता हूं कि अगर जो कंडीशन हमने ली थी कि एक m द्रव्यमान है और m द्रव्यमान का जो ग्रह है ये क्या कर रहा है भैया, तो ये सर्कुलर पाथ में, ये देखिए ये सर्कुलर पाथ में क्या कर रहा है, गमन कर रहा है। ये रहा, यहां कहीं पे हमने मान लिया सूर्य रहा। हालांकि आपको पता है कि ये मिडिल में तो कभी होता नहीं है, लेकिन कंसीडर तो करना पड़ेगा। ये स्मॉल एम है, ये कैपिटल एम है, ये इस डायरेक्शन में we velocity से गमन कर रहा है। तो इस स्थिति में इसके ऊपर जो बल कार्यरत है, हम उनकी अगर चर्चा करते हैं तो इसके ऊपर जो बल कार्यरत है उसको देखिए, तो इसके ऊपर जो बल कार्यरत है यहां पर जो सबसे पहले लगेगा सेंट्रिपेटल फोर्स। देखिए सूर्य के परितः, सूर्य के परितः वृत्तीय कक्षा में चक्कर लगाने के लिए, चक्कर लगाने हेतु क्या होगा, अगर चक्कर लगाना है तो, तो ग्रह पर अभिकेंद्रीय बल कार्यरत होगा, अभिकेंद्रीय बल कार्यरत होगा।
अब ये अभिकेंद्रीय बल कितना होगा, तो मैं कहता हूं ये जो F होता है वो होता है भैया एम वी स्क्वायर अपॉन में आर। यहां पे सारी पिक्चर क्लियर है। आर कौन है भैया, रेडियस, एम मास, वी कौन है, वेलोसिटी। तो ये M V square upon R, इसके ऊपर सेंट्रिपेटल फोर्स लग रहा है, जिसके कारण वो उसके परितः वृत्तीय गति करता हुआ दिखने वाला है। अच्छा, अब अगर ये पॉइंट क्लियर है तो मैं कहता हूं कि भाई मुझे पता है कि रैखीय चाल जो होती है, रैखीय चाल जो होती है मतलब v जो होता है वो किसके बराबर होता है भैया, आर ओमेगा के बराबर होता है। और यहां पर ओमेगा किसके बराबर होता है भैया, तो टू पाई अपॉन टी के बराबर। ठीक है, तो v is equals to ultimately क्या मिल गया, r two pi by T. क्या मिल गया, r two pi by T. तो क्यों ना मैं यहां पर पुटअप कर लूं, तो मुझे f इक्वल्स टू जो फोर्स है वो कितना मिल गया, एम वी स्क्वायर अपॉन में आर। मतलब यहां पर देखिए m v square, v square की जगह r two pi upon T, r two pi upon में टी का स्क्वायर, स्क्वायर था, अपॉन में होल के अपॉन में एक आर चल रहा है। फाइनली अगर देखेंगे तो F इक्वल्स टू ये कितना बन गया भाई, तो m r square four pi square upon में टी आर, कितना बन गया, अपॉन में टी आर। अब क्या काम करूं, तो मैं यहां पर कहता हूं कि भैया टी क्या होता है, चूंकि केपलर के, केपलर के तृतीय नियम से, केपलर के तृतीय नियम से क्या है भाई तृतीय नियम, तो कहोगे आप T square is directly proportional to होता है आर क्यूब। तो यहां पर पुटअप कर दूं मैं T square is equals to R cube, ये अल्टीमेटली कितना हो गया, T square is equals to K R cube, एक के कांस्टेंट रख लेते हैं। तो मैं यहां पर अब क्या लिख सकता हूं, एफ इक्वल्स टू जो टर्म्स थी वो सबको एज इट इज रखिए, एम ये एक आर से ये एक आर कैंसिल हो चुका है, R four pi square upon नीचे में क्या बचेगा भैया, तो ये बचेगा के आर क्यूब, ये बच गया के आर क्यूब। अब क्या हुआ, यहां से इस आर से ये क्यूब तो कैंसिल हो गया, तो इसको मैं ऐसा अगर लिखता हूं F equals to four pi square upon में के, फोर पाई स्क्वायर अपॉन में के इंटू एम अपॉन आर, क्या बचा, एम अपॉन आर स्क्वायर. ठीक है, मतलब ये क्या बच गया, four pi square M upon R square, क्योंकि ये क्यूब था भाई, ये कटेगा तो एक स्क्वायर तो बचा रह ही जाएगा। तो फाइनली मैं यहां पर कह सकता हूं कि हमारा जो रिजल्टेंट आ रहा है उसको कि F is equals to four pi square upon में K M upon R square, ये small m upon R square. थोड़ा सा आगे चलते हैं और थोड़ी सी और बात करते हैं इस रिलेशन से। तो मैं कहता हूं देखिए ना, ये ये जो मुझे मिला है, क्या मिला भैया? तो ये जो टर्म मुझे मिली है, इस टर्म की अगर मैं बात करता हूं तो इसको मैं ऐसा कह सकता हूं कि मुझे मिला है F is equals to four pi square upon four pi square upon में के एम अपॉन में आर स्क्वायर। तो यहां पर देखिए एम तथा आर स्क्वायर ये ग्रह से संबंधित है, ये दोनों ही किससे संबंधित है? ग्रह से संबंधित है, ठीक है। अतः फोर पाई स्क्वायर अपॉन के, ठीक है, सूर्य का प्रचाल होगा, मतलब इसको सूर्य से संबंधित होना चाहिए। तो मैं कहता हूं कि ये कांस्टेंट है ना, तो सूर्य में कांस्टेंट है, होगा क्या? gurutvaakarshan में कांस्टेंट दूसरा कौन होगा? द्रव्यमान। तो मैंने कह दिया कि ये फोर पाई स्क्वायर अपॉन जो के है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एम के, मतलब सूर्य के द्रव्यमान के, सूर्य के द्रव्यमान के, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया सूर्य के द्रव्यमान के। तो अगर ये सूर्य के द्रव्यमान के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया तो फाइनली मैं ऐसा कह सकता हूं कि ये एफ प्रोपोर्शनल टू, अब ये इक्वल टू का साइन हटा दिया, क्या लिख दिया भैया? Proportional to four pi square के इसकी जगह पे लिख लो भैया सूर्य का एम, और ये तो चल ही रहा था एम अपॉन आर स्क्वायर, यही है भैया सार्वत्रिक, यह है हमारा सार्वत्रिक gurutvaakarshan बल का फॉर्मूला। अभी भी यहां पर ध्यान से देखेंगे तो ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटा करके जो कांस्टेंट आना है उसकी कोई चर्चा नहीं हुई है, ठीक है ना, वो यहां से आया भी नहीं क्योंकि वो एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेटेड वैल्यू है। तो यहां पर एफ प्रोपोर्शनल टू क्या मिला? Capital M into M upon R square. ये है मास ऑफ, मतलब बल जो लगेगा, gurutvaakarshan बल जो लगेगा, ये यहां से साफ साफ क्लियर हो गया कि सूर्य का द्रव्यमान इंटू ग्रह का द्रव्यमान, सूर्य का द्रव्यमान इंटू ग्रह का द्रव्यमान बटा में उनके वृत्तीय कक्षा की जो त्रिज्या होगी उसका वर्ग। तो कक्षा की त्रिज्या, इसका क्या वर्ग। इसको इनवर्स स्क्वायर लॉ के नाम से भी जानते हैं, है ना। इसको हम एक और नाम से जानते हैं व्युत्क्रम वर्ग का नियम। किससे भैया? व्युत्क्रम वर्ग का नियम। एक और बात ध्यान रखिएगा, जितने भी नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, जितने भी अस्पर्शी बल है जो बिना टच किए लगाए जाते हैं, बिना स्पर्श किए लगाए जाते हैं, वो सभी अस्पर्शीय बल हमेशा ही क्या होते हैं भैया? तो F इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है आर स्क्वायर के। यहां से यही रिलेशन निकली। और F डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? तो product of both the masses. यहां से दो बातें समझ में आती है कि भैया F डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? दोनों द्रव्यमानों के गुणनफल के। खैर इसको छोड़ते, जितने भी नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, not only gravitational force, magnetic force as well as electrostatic force, इनमें भी हमेशा ही अस्थिर वैद्युत बल कहिए, चुंबकीय बल कहिए या gurutvaakarshan बल कहिए, ये तीनों ही बल अस्पर्शीय बल है। नो डाउट चुंबकीय और जो हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, स्थिर विद्युत बल है, इसमें आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों होता है, किंतु जो हमारा gurutvaakarshan बल है इसमें सिर्फ और सिर्फ आकर्षण होता है। बट स्टिल ये तीनों ही नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, मतलब इनमें बिना स्पर्श किए लगाया जा सकता है। और जहां कहीं भी अस्पर्शी बल आएगा F inversely proportional to R square होगा। फोर्स जो होगा उन दोनों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती ही होगा हर जगह, है ना। मैं अगर इन शॉर्ट थोड़ी देर के लिए लिख दूं, है ना, थोड़ा सा बस समझिएगा। अगर मैं अगर मैं कहता हूं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की, किसकी बात कर लेता हूं, मैं कहता हूं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की, सबसे फर्स्ट मैं कहता हूं स्थिर वैद्युत बल की, इसको लिखते हैं भैया F इक्वल्स टू, मैं K से ही डिनोट करता हूं, Q1 Q2 upon R square. अगर इसी प्रकार से चुंबकीय बल की बात करते हैं तो ये भी फोर्स जो होता है mu naught upon four pi, इस कांस्टेंट की चर्चा मैं अभी नहीं करूंगा, ये नियतांक है, ये के नियतांक है, mu naught upon four pi नियतांक है। ये होता है भैया m1 m2 upon R square, ये m1 m2 ध्रुव है। और तीसरा मैं अगर कहता हूं gurutvaakarshan बल की, जिसकी हम अभी चर्चा कर रहे हैं और अगले साल इन दोनों की चर्चा करने वाले हैं gurutvaakarshan बल की, है ना, तो ये होता है हमारा भाई F is equals to G M one M two upon R square. यहां पर ये एम वन एम टू जो दिख रहा है ये कौन है? ध्रुव, है ना, एक्स एक्सिस वाई, सॉरी ध्रुव मतलब जो साउथ पोल और नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। और यहां पर ये कौन है भैया? तो ये है द्रव्यमान, यहां पर ये कौन है, तो इनको कहते हैं हम आवेश। नेक्स्ट ईयर इन दोनों की चर्चा होने वाली है, मतलब क्लास ट्वेल्थ में इनकी चर्चा होने वाली है। ये देखिए ना, सारे फॉर्मूले सेम टू सेम जैसे ही, एक जैसे ही दिख रहे हैं ना भैया। यहां पर कहानी ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट और इस कांस्टेंट के, बाकी force inversely proportional to R square, force inversely proportional to R square, force inversely proportional to R square and directly proportional होगा उसके फैक्टर्स के। चूंकि विद्युत बल है तो आवेश फैक्टर होंगे। ये हमारा कौन है भैया, चुंबकीय बल है तो ध्रुव फैक्टर होंगे, और ये gurutvaakarshan बल है तो कौन होगा, द्रव्यमान हमारा फैक्टर होगा। तो फैक्टर्स के गुणनफल के समानुपाती और जो है दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है हमेशा हमेशा से नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स। बात होती है खत्म यहां पर। और जितने भी प्रॉपर्टीज हम ये gurutvaakarshan बल के अंदर में पढ़ने वाले, जितनी भी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं, एज इट इज हमको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस में जाकर के मिलेगी। और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस में जब हम सॉल्व करेंगे बिल्कुल फील देगा कैसा ग्रेविटेशन का। इसीलिए तो कहते हैं कि अगर 11th क्लास बहुत प्रॉपर होगी ना तो ट्वेल्थ बहुत स्मूथ हो जाती है, ट्वेल्थ बड़ा इजी हो जाता है, आसान हो जाता है। आइए चलिए जरा स्टेटमेंट्स की बात करते हैं। मैं क्या कहता हूं, जो हमने अभी निकाला वो हमने ये वैल्यू निकाली है, क्या, F proportional to, F proportional to M M upon R square। मतलब हमने निकाला है कि प्रत्येक ग्रह पर सूर्य और एक बल कार्य करता है, सूर्य की एक बल काम करती है भाई, हर एक पर सूर्य का एक बल काम करता है जिसको gurutvaakarshan बल कहते हैं। यह बल ग्रह के द्रव्यमान के अनुक्रमानुपाती है। ये देखिए, ये बल जो है, ये जो बल है F प्रोपोर्शनल टू M है, और यह बल ग्रह से सूर्य की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, मतलब F inversely proportional to R square है, है ना। बल के दूर, दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है लगने वाला बल। तो भैया जितना ज्यादा दूर होगा उसके ऊपर gurutvaakarshan बल का मान उतना कम होता जाएगा, ठीक है। चलिए, तो यहां तक की पिक्चर आपको क्लियर हो गया कि भैया केपलर के नियम से न्यूटन के जो नियम निकाले उससे क्या निष्कर्ष निकला, क्या चीजें हमें समझने को मिली। अब यहां पर जाकर के हमारे keplers laws होते हैं खत्म, और जो नेक्स्ट सेशन मिलने वाला है, नेक्स्ट सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं जो सार्वत्रिक gurutvaakarshan नियतांक है, सार्वत्रिक gurutvaakarshan का जो नियम है उसकी। तो चलिए भाई इस सेशन को करते हैं हम यहीं पर समाप्त। एंड जैसा कि आपको पता है कि magnet brains Hindi medium as well as English medium दोनों ही चैनल्स के जरिए आप तक पहुंचाई जाती है क्वालिटी एजुकेशन, साथ ही साथ NTSE, olympiad, CUET, spoken English and UP और bihar boards के लिए एक्सक्लूसिव प्लेलिस्ट मिलती है जहां पर आप अपनी पूरी स्टडी कंप्लीट कर सकते हैं। और इंप्रोवाइजेशन के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलता है, लिंक को फॉलो करके आप बुक्स एंड ई बुक्स को भी परचेस कर सकते हैं जो कि Magnet Brains की टीम द्वारा आपके लिए एक्सक्लूसिवली बनाई गई है।
तो जिस तरीके से आप हमारे साथ कनेक्टेड हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, इसी तरीके से हमसे कनेक्ट हो सकते हैं हमारे social media platform that is Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर, जहां पर कोई सजेशंस, कोई सुझाव हो वो हम तक पहुंचा सकते हैं एंड हमारी तरफ से कोई नई अनाउंसमेंट, नई इंफॉर्मेशन आती है वो फटाफट आप तक पहुंच सकती है। तो वीडियो को लाइक करके जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें भाई। हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में कुछ और धमाकेदार टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।